बारत चीन के बीच सीमा विवाद को लेकर अमेरिका की राजपती डॉनल्ड टॉम्प ने मधिस्तता की पेशकश की है डॉनल्ड टॉम्प ने कहा कि अमेरिका बारत और चीन के बीच सीमा विवाद के मुद्दे पर मधिस्तता करने के लिए तयार है डॉनल्ड टरम्प ने ट्वीट किया हमने भारत और चीन दोनों को सूचित किया है अगर वो चाहें तो सीमा विवाद में अमेरिका मतिस्ता करने को तयार है गौर तलब है किस महीने की शुरुआत से ही लदाक में चीनी सैनिक और भारती सैनिक आमने सामने हैं चीन की ओर से लगतार सैनिकों की संक्या बढ़ाने और बेस बनाने की खबरे आ रही हैं ऐसे में भारत भी पूरी तरह से मुस्तेद है बीते दिन प्रदान मंत्री नरेंड मोदी ने भी इस मसले पर प्रदान मंत्री कार्याले में चर्चा की थी पीमोदी ने मंगलवार को लदाक मामले पर पूरी रिपोर्ट ली इसके लावा तीनों सैना के प्रमुकों से विकल्प सुजाने के लिए कहा गया इस बैटेक में राश्टी सुरक्षर शलाकार अजी डोबाल भी मौजूद रहे इस दोरान सैना प्रमुकों सीडियेस से इस मामले पर प्लू प्रिंट मांगा गया है प्यमोदी की बैटेक से पहले रक्षा मंत्र राजना सिंग ने इस मसले पर बैटेक की थी और ये फैसला हुआ था कि भारत लद्लाग बॉर्डर पर अपनी सड़क का निर्माण नहीं रोकेगा ऐसी ही और भी कई खबरे सबसे पहले पाने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ सबस्क्राइब करें हमारे चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरस्टिंग खबरों के लिए